मुर जाए हुए फू लो की कसं इस देश में फिर ना आउंगा ना आउंगा तू किदर जा रहा है जोई साह उमर गुदर गई उमर भीद गई आप से फैंटियां खाते खाते अब मुझे आप से फैंटी खाने की मजीद हिमत नहीं है इसलिए क्या रहा था और चाला चाले शोहिया राखिए नीचे अपना तान तो बड़ा मेरा मीट ना कुमा मैं पहले बड़ा परिशान हूं और मेरी जानों को तो पहली किसी के नजर लागी है इस पेंड में सबसे उच्छा शिमला था मेरा लोग मिसाले देते थे चोदरी अ तो उनका दूद दिन बदिन कम होता जा रहा है और चौई साब यह क्या हुआ आप एक दम रगीन पंजाबी माट ताड़ वाली फिल्म से एक दम गमगीन और उर्दू ब्लैक अंड वाइट फिल्म पे आ गए हैं मैं आपको छोड़कर नहीं जाओंगा नहीं जाओंगा अ और आपके पास ना तरगा है ना पकाया जात है इसलिए कहा था है अचले अवालेकु स्लाम वालेकु साजिर है अच्छा जनाब बाहर से पढ़ कर आएं और इनके जदीर तेरी फार्म भी है ओजनाब आप साहिमा जी के साथ आए हैं मारे परोने हैं बैठे तशीरिव रख क्या बाते कि आ अच बड़े परशान लग रए हो और यह हरवक फजुसे क्यों लड़ते रहती हैं और लड़ू क्योना साहिमा जी अब आपको मैं क्या बताओं मेरे जानुरों को तो किसी की नजर ही लग गई उनका दूद तो दिन ब दिन कमी होता जा रहा है और जो कमाई है सब उनी के ओपर लग रही है आपको तो पता है इस मगाई के दोर में जानवर रखना कितना मुश्कल काम है मुनाफ़ा काम है और खर्च ज्यादा है एक मेंट जी आप मुझे ये बताएंगे कि आप अपने जानवरों की नसल बढ़ाने के लिए क् करते हैं और जनाव पिछले वक्तों में मारे वालत बिश्टी ने एक अल्ला नसल का सांड खरीदा था बड़ा वक्रा जानवर है आप देखेंगे तो आपकी तबियत खुश हो जागी बस पिछले कई सालों से हम अफजाशे नसल के लिए उसी सांड से काम चला रहे हैं क्य मैं हमेशा अपने फार्म के लिए निया और ऐसा सांड का इस्तमाल करता हूँ जिसकी माँ ज्यादा दूद देती हो इसी वज़ए से मेरे जनवरों का दूद हर नसल में बढ़ता रहता है लेकि जनाव ये हर साल निया सांड करीज़ ना ये बड़ा मेंगा सा नसका नहीं ह इसका भी हल है वो है मस्नूवी अफ़जाश नसल अपने जनवरों को ज्यादा दूद देने वाली अच्छी नसलों के बीज रखें मजीद मालूमाद के लिए डेरी हाप दफ्तर राप्ता करें देख चोत्री जनूरों का दूद बढ़ेगा तो तुम्हारी आमदने में भी इजाथा हो गया और तुम्हारी सारी परिशानी खत्म हो जाएगी इंशाल्लाव सैमा जी मेरा भी एक मसला है जी वो क्या है जी वो जे आजी के अगर चावजी साब से बार बार तंखा का तकादा करने के वाव व्यूद यह तंखा और अपने बगाया जात मुझे ना दें तो आपका जे बताया गया जो टेक्निशन है इनसे आकर पैसे निकलवा सकता है तेरा बेड़ा गरत जाया थाना खरापा